मनोज क्लियरली एक बहुत ही तगड़ा सत्र और दोपहर बाद जो जोश मार्केट ने पकड़ा है वो काफी सराहनीय है। तो Nifty bank basically 43,000 and beyond की तैयारी करता हुआ, लेकिन निफ्टी जो 17,700 800 पर फिर से झूल जाता है। कंसिडरिंग आज कन्विक्शन और बहुत सिग्निफिकेंट स्टॉक्स के बल पर ये तेजी आई है, क्या चांसेस हम uh, इस बारी वो जो चैनल में हम फंस जाते हैं ऊपर की तरफ उसे ब्रेक कर पाएंगे?
देखिए टेक्सचर बहुत स्ट्रॉन्ग है आज। आज मार्केट ने क्या किया, आज सुबह मार्केट ने दोनों स्ट्रेटजीज को रिस्पेक्ट किया। पहले सुबह एक व्यू था कि सत्रह सात सौ, सात सौ पचास में एक पहली सेल ट्रेड होगी, वो वर्कआउट हुई। उसके बाद एक जोन था सत्रह पाँच सौ पचहत्तर से सत्रह छः सौ पच्चीस खरीदने का, और आज का निफ्टी का लो देखिए आप सत्रह छः सौ बारह, और वहां से निफ्टी ने शानदार आपको एक रिटर्न दिया सौ पॉइंट से ऊपर का। तो अगर आपने उस जोन में उसको रिस्पेक्ट करके बाइंग किए तो आपको बहुत शानदार दो ट्रेड्स दिए मार्केट ने आपको, सुबह सुबह पहले सेल ट्रेड और अभी जो बड़ी ट्रेड आई है वो बाय ट्रेड। सेल ट्रेड में लगता नहीं ज़्यादा लोग पार्टिसिपेट कर पाए होंगे टू बी ऑनेस्ट, because वो एक बार खुला ऊपर उसके बाद मौका ही नहीं दिया मार्केट ने, वो खटाखट करके नीचे आ गया। लेकिन लोअर लेवल पर वो लेवल डिफेंड करने के बाद सुबह सत्रह छः सौ बारह डिफेंड करने के बाद मार्केट ने एक वन वे तेज़ी दिखाई है आपको, वो बहुत ही अच्छी चीज़ है। अब देखिए सत्रह सात सौ की कॉल, सुबह हमने जब डिस्कशन किया था तो एक करोड़ अड़सठ लाख का बिल्डअप था वहां पर। सुबह सुबह एक बार जब उस लेवल को रिजेक्ट किया तो थोड़ा और ओपन इंटरेस्ट वहां पर बिल्डअप हुआ, लेकिन अब आप सत्रह सात सौ की कॉल देखिए, करीब करीब अट्ठारह लाख का ओपन इंटरेस्ट कम हुआ है यहाँ पर, और प्रीमियम तो खैर काफ़ी बढ़ा सत्तावन परसेंट। दूसरी तरफ सत्रह छः सौ के पुट में ज़बरदस्त बिल्डअप है। तो ये क्लियरली आपको बता रहा है कि ये जो सपोर्ट है वो काफ़ी स्ट्रांग है। आ, अब आप पूछ रहे हैं कि ये ब्रेक होगा या नहीं होगा। देखिए एक मार्केट में हल्की सी कंप्लेन एडवांस डिक्लाइन को लेकर हो सकती है, लेकिन जब भी मार्केट एक कंसोलिडेशन के बाद ब्रेकआउट करता है नॉर्मली लार्ज कैप्स लीड करते हैं उसको। ये एक टिपिकल बिहेवियर होता है मार्केट का। आज का बिहेवियर मार्केट का बहुत स्ट्रांग है। आ, हमने चीज़ फ्राइडे को डिस्कस भी की थी कि अगले हफ्ते मार्केट को एक ब्रेकआउट मिलेगा क्योंकि मंथली एक्सपायरी है प्लस इतने बड़े नंबर्स आने हैं। मुझे जो आज चीज़ सबसे अच्छी लगी वो है बैंकनिफ्टी। आज सुबह सुबह हमारी एक बैंकनिफ्टी पर अप्रोच थी कि एक हफ्ते का कंसोलिडेशन हो गया है, अब आप बैंकनिफ्टी में पोजिशनल लॉन्ग बन जाइए, क्योंकि आपको याद होगा पिछली बार पिछली पोजिशनल लॉन्ग में बैंकनिफ्टी में हमने करीब ढाई हज़ार पॉइंट की एक रैली प्ले की थी और उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग की एडवाइस दी थी। अब इस समय आज जो बैंकनिफ्टी ने ब्रेक अवे दिखाया है, अब बस बयालीस सात सौ क्रॉस हो जाए तो आप और बाकी की भी शॉर्ट कवरेज देखेंगे। लेकिन बैंकनिफ्टी में देखिए आज क्या ज़बरदस्त मजबूती है, कोई भी एक स्टॉक ऐसा नहीं है, आईसीआईसीआई बैंक सिर्फ दो परसेंट ऊपर है, कोई भी स्टॉक ऐसा नहीं है जिसने ऐसा कह सके आपकी लीड किया है। आईसीआईसीआई बैंक ने ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन किया है, लेकिन HDFC bank, State Bank of India, Axis bank, सारे के सारे बैंक्स जो हैं वो एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं। और <clears throat> ये बैंकनिफ्टी की खूबी है, एक बार बैंकनिफ्टी इस तरह से चलना शुरू होता है तो वो ट्रेंडिंग मूव देता है आपको। और एचडीएफसी बैंक तो लगातार तीन चार दिन से स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दे ही रहा था, आज आईसीआईसीआई बैंक और एक्सिस और एसबीआई भी जुड़ गए हैं। मेरे ख्याल से वो जो एक मेरा सुबह भी एक व्यू था और पिछले महीने भी, पिछले हफ्ते एक व्यू था कि मई में बैंकनिफ्टी शायद ऑल टाइम हाई लगाएगा।
अब मुझे लग रहा है कि आज का लो, वैसे तो सुबह इकतालीस पाँच सौ की बात हुई थी, लेकिन अब अगर आप उस ट्रेड में आ गए हैं तो आपको स्टॉप लॉस एडजस्ट करना होगा। आज का लो बयालीस दो सौ सत्तर के करीब, अब आपके लिए वो एक सैक्रोसैंक्ट स्टॉप बन गया है। अब यहाँ से बैंकनिफ्टी मुझे लग रहा है आप अगले डेढ़ हज़ार से दो हज़ार पॉइंट फिर ओपन हो रहे हैं towards new all time highs.